ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Kaalchakra में। हमारे शरीर में कुल 7 चक्र होते हैं जो हमारी जिंदगी के अलग-अलग पहलुओं से जुड़े होते हैं। हर चक्र का शरीर पर अलग प्रभाव पड़ता है। इन चक्रों को बैलेंस करके हम किसी भी बीमारी, मानसिक परेशानी और मुश्किलों से पार पा सकते हैं। और इसी विषय पर आज हमारी खास चर्चा है। पंडित जी ने आपको पहले सेगमेंट में 2 चक्रों के बारे में बताया, तो चलिए अब बात कर लेते हैं शरीर के तीसरे चक्र यानी मणिपुर चक्र की। मणिपुर चक्र अगर बॉडी में बैलेंस हो, इम्बैलेंस हो तो कितना असर होता है आपके लाइफ पर और कौन कौन से इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट भी होते हैं, वो जान लेते हैं। पंडित जी बताएं।
देखिए, मणिपुर चक्र मानव शरीर का तीसरा चक्र है, जिसे नाभि चक्र भी कहते हैं और ये नाभि के ठीक नीचे होता है। ये अग्नि तत्व वाला चक्र है और यहाँ पर ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष और वृश्चिक दोनों राशियों का प्रभाव होता है। यहाँ सूर्य उच्च का होता है और मंगल स्वगृही होता है और शनि यहाँ नीच का होता है, चंद्रमा यहाँ नीच का होता है। अगर आपके मेष राशि में शनि हो, वृश्चिक राशि में चंद्रमा हो, अपनी कुंडली देख लीजिए, तो निश्चित रूप से आपको डाइजेशन की आजीवन समस्या रहेगी। आप कुछ भी खाएंगे ऐसा लगेगा जैसे पेट में रखा हुआ है। लेकिन अगर एक नंबर और आठ नंबर में मंगल की स्थिति हो, एक नंबर में सूर्य की स्थिति हो, तो आप चाहे जितना भोजन करें वो जल करके राख हो जाएगा और बहुत थोड़ा सा मल आपके शरीर से निकलेगा। लेकिन अगर शनि या चंद्रमा मेष राशि और वृश्चिक राशि में क्रमशः होंगे तो आप जितना खाओगे उतना मल भी निकलेगा और डाइजेशन भी ठीक नहीं होगी और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं रहेगा। यहीं पर समान वायु होती है, मणिपूरक चक्र में ही समान वायु होती है जो पूरे शरीर के टेम्परेचर को 98.4 पर मेंटेन करती है। जो हमारे शरीर का टेम्परेचर, चाहे जीभ के नीचे थर्मामीटर लगाइए, चाहे कांख में थर्मामीटर लगाइए, 98.4 का टेम्परेचर मेंटेन करने वाली जो शक्ति है, जिसको समान वायु कहते हैं, वो मणिपूरक चक्र के नीचे ही होती है। और ये जरा सा डिसबैलेंस होने पर आदमी का टेम्परेचर बढ़ने घटने लगता है और बहुत ज़्यादा घटने पर आदमी की मृत्यु भी हो जाती है और बहुत ज़्यादा बढ़ने पर आदमी अत्यधिक ज्वर से पीड़ित होकर के कुछ भी हो सकता है। तो आप अपनी कुंडली को देखिएगा, अगर मणिपूरक चक्र पर सूर्य या मंगल की स्थिति नहीं है तो आप अपने नाभि का ध्यान करके सूर्य के मंत्रों को अगर जप करिएगा या मंगल के मंत्रों का नाभि पर ध्यान करके जप करिएगा तो आपका ये चक्र उन ग्रहों के प्रभाव में आ जाएगा।
मणिपूरक चक्र तत्व अग्नि, इसका तत्व अग्नि चक्र है। ये चक्र ज्ञान, बुद्धि, आत्मविश्वास, निर्णय लेने की क्षमता को जन्म देता है। मणिपूरक चक्र संतुलित हो तो व्यक्ति आत्मविश्वास से पूर्ण होता है। ऐसे व्यक्ति में नेतृत्व की क्षमता होती है। मणिपूरक चक्र अगर जरूरत से ज़्यादा सक्रिय हो तो व्यक्ति ऊर्जावान होता है, जरूरत से ज़्यादा काम करता है। मणिपूरक चक्र असामान्य रूप से सक्रिय हो तो व्यक्ति में आत्मविश्वास की कमी आ जाती है, व्यक्ति डरता है, असफल होने के डर से फैसले नहीं ले पाता है। इस स्थिति में पाचन खराब होता है, मधुमेह, अल्सर, थकान, डर, आक्रामक व्यवहार जैसी समस्या हो सकती है। मणिपूरक चक्र को संतुलित करने के लिए सूर्य की रोशनी में जरूर बैठें या सूर्य को जल चढ़ाएं। मैंने आपको बता दिया, सूर्य के मंत्रों का जप नाभि पर ध्यान करते हुए अगर आप करेंगे, मंगल के मंत्रों का नाभि पर ध्यान करते हुए अगर आप जप करेंगे तो आपका मणिपूरक चक्र अपने आप बहुत ही पॉजिटिव, सकारात्मक रूप से एक्टिवेट हो जाएगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तो आगे और चक्रों के बारे में जानेंगे, लेकिन उसके पहले जान लेते हैं सिंह राशि का राशिफल कैसा रहेगा आज का उनका पूरा दिन।
देखिए, सिंह राशि के जातकों को कहना चाहूँगा कि आपके गमन स्थान में अगर बृहस्पति है तो इसका मतलब कि आप धार्मिक यात्रा पर पैसा खर्च करेंगे, ये अच्छी बात है। ऑफिस में रुके हुए काम भी आपको निपटाने होंगे। धैर्य रखिए, बिगड़ते रिश्तों में भी सुधार होगा। खान पान अच्छा रखिए, सेहत अच्छी रहेगी। प्रॉपर्टी में निवेश से पहले पेपर्स जांच लें, बहते जल में काले तिल प्रवाहित करें। शुभ अंक आपके लिए तीन है, शुभ रंग आपके लिए केसरिया है। जय मां विंध्यवासिनी।
तो चलिए अब बात कर लेते हैं चौथे चक्र की, यानी अनाहत चक्र की। इस चक्र का हमारे शरीर और जीवन पर क्या असर होता है ये जान लेते हैं। पंडित जी ये जानेंगे, लेकिन इसी से जुड़ा हुआ मेरा एक सवाल है, हम चक्रों की चर्चा कर ही रहे हैं, तो क्या योग से सभी चक्र एक्टिव होते हैं कि कुछ चक्र जो एक्टिव होते हैं? जैसे कुंडली से भी आपने रिलेट किया, तो क्या योग से भी असर होता है?
देखो, पूर्व जन्म के प्रारब्ध से, पूर्व जन्म में अगर आपने साधना की है, ठीक है, तो पूर्व जन्म में जीव के साथ मन और बुद्धि भी जुड़े रहते हैं, ठीक है, पूर्व जन्म के प्रारब्ध के साथ।
जी। हम्म। जी। हम्म।
तो किसी किसी का बिना प्रयास किए सारे चक्र जागृत हो जाते हैं और कुंडलनी भी जागृत हो जाती है।
अच्छा। जी।
जिसकी कुंडली में सिंह राशि में चंद्रमा और कर्क राशि में सूर्य बैठा हो, ऐसे लोगों के भी जीवन में इस दशा महादशा में कुंडलनी जागृत होती है और मतलब चक्र एक्टिवेट होते हैं, जिसकी कुंडली में ये स्थिति हो, जहां तक ज्योतिष का मैंने अध्ययन किया है।
हम्म। जी। स्थिति। जी जी।
तो अनाहत चक्र को हृदय चक्र कहते हैं। ये हृदय चक्र है। यहाँ पर तुला और वृषभ दो राशियां हैं।
यहाँ पर चंद्रमा उच्च का होता है, शनि उच्च का होता है और यहाँ पर शुक्र स्वगृही होता है। अगर इन दो राशियों में शुक्र है तो ऐसा व्यक्ति शांत हृदय का होगा। अगर यहाँ पर चंद्रमा है तो ऐसा व्यक्ति अच्छी निर्णय वाला होगा। अगर यहाँ पर शनि है तो ऐसा व्यक्ति अपने व्यक्तित्व से दुनिया को प्रभावित करेगा। लेकिन अगर यहाँ पर सूर्य है तो ऐसा आदमी हर समय जलता रहेगा। ऐसे आदमी के हृदय में हर समय बेचैनी रहेगी, हृदय का रोग होगा और सफलता उससे कोसों दूर भागेगी। तो कहने का आशय यह है कि आप अपनी कुंडली को भी देखकर अपने चक्रों के बारे में समझ सकते हैं। इस चक्र का रंग जो होता है वो हरा होता है। इस चक्र के संतुलित होते ही मनुष्य की मनोकामनाएं जल्दी पूरी होती हैं। अनाहत चक्र संतुलित हो जाए तो व्यक्ति निस्वार्थ भाव से प्रेम करता है। ऐसा व्यक्ति बहुत आसानी से दूसरों को क्षमा कर देता है। अनाहत चक्र जरूरत से ज़्यादा सक्रिय हो तो व्यक्ति अपनी भावनाओं पर काबू नहीं कर पाता है, शर्तों पर प्यार करता है और हावी होने की कोशिश करता है। अनाहत चक्र असामान्य रूप से अगर सक्रिय हो तो व्यक्ति खुद से प्यार नहीं कर पाता है। जिन लोगों का अनाहत चक्र असंतुलित हो उनकी पल्स रेट असंतुलित रहती है, उच्च या निम्न रक्तचाप की समस्या रहती है, फेफड़ा या स्तन में तकलीफ हो सकती है, एलर्जी, बुखार, टीबी का रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। रात को सोने में पहले ध्यान करने से अनाहत चक्र संतुलित हो जाता है या हृदय पर ध्यान करते हुए अगर आप चंद्रमा का या नमः शिवाय का जप करें, या तो ओम सोम सोमाय नमः का जप करें या चंद्रमा का जप करें या श्री सूक्तम का पाठ करते हुए हृदय चक्र पर ध्यान दें तो निश्चित रूप से आपका हृदय चक्र निर्मल होकर के स्वस्थ और जागृत होगा और आपके मन में अद्भुत शांति होगी, अद्भुत शांति होगी। बाहरी क्रियाकलाप से आप व्यथित नहीं होंगे। जय मां विंध्यवासिनी।
तो अब जान लेते हैं कन्या राशि का राशिफल कैसा रहेगा आज का उनका पूरा दिन।
देखिए, कन्या राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपके राशि में केतु की स्थिति है और आपके गमन स्थान का स्वामी शुक्र मंगल के साथ इस समय पंचम भाव में स्थित है। ऐसे में अगर आप कोई यात्रा कर रहे हैं और जरा सा भी असावधानी अपने सामान के प्रति का आप करेंगे तो धनहानि की संभावना बनी हुई है। अगर आप नौकरी करते हैं तो स्थानांतरण का योग बन रहा है, नए रिश्ते बनेंगे, विवाह का योग भी बन रहा है। पिता के स्वास्थ्य का खास ध्यान रखना चाहिए, जल्दबाजी में कोई हस्ताक्षर नहीं करना चाहिए। भगवान गणेश को दुर्वांकुर अर्पित करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए नौ है, शुभ रंग आपके लिए आसमानी है। जय मां विंध्यवासिनी।
तो अब बात कर लेते हैं पांचवें चक्र यानी विशुद्ध चक्र की। ये चक्र बॉडी में कहाँ होता है और इस चक्र का बैलेंस या इम्बैलेंस हमारी लाइफ में कितना असर डालता है, ये भी जान लेते हैं। बताएं पंडित जी।
विशुद्धि चक्र, ये कंठ जो वॉइस बॉक्स है, जहाँ से खाने की नली और श्वास की नली दोनों अलग होती हैं, वहाँ इसको विशुद्धि चक्र कहते हैं। ये पांचवां चक्र है जिसे कंठ चक्र भी कहा जाता है। ठीक है। अब यहाँ की राशियां जो, चूंकि हमारा ज्योतिष का कार्यक्रम है ना, तो इसको ज्योतिष से ही मैं रिलेट करूंगा। यहाँ पर राशियां मिथुन और कन्या होती हैं। कौन सी राशि होती है? मिथुन और कन्या। अब अपनी कुंडली में देख लीजिए, अगर आपकी कुंडली 3 नंबर और 6 नंबर में बुध बैठा हो तो पक्का है कि ये चक्र आपका अच्छा है। अगर 6 नंबर में बुध बैठा है तो आपका स्वर कोकिला की तरह होगा, आपको संगीत में रुचि होगी, आप पढ़ाई में अव्वल होंगे, आपका याददाश्त अच्छा होगा, आपकी मेमोरी पावर अच्छी होगी और आपके वाणी से सामने वाले लोग प्रभावित होंगे। लेकिन अगर कन्या राशि में शुक्र बैठा होगा तो आपकी आवाज़ फटी हुई होगी, आपके वाणी से कोई प्रभावित नहीं होगा, आपके अंदर नपुंसकता की बीमारी होगी, आप संतान प्राप्ति में असफल रहेंगे और आपको वैभव और जो संसार का सुख है वो नहीं प्राप्त होगा। तो ये सब बातें अपनी कुंडली को देख करके भी जाना जा सकता है। लेकिन विशुद्धि चक्र जब जागृत हो जाता है और जब कंठ पर ध्यान करके ओम बुंग बुधाय नमः इस मंत्र का जप साल दो साल किया जाता है तो विशुद्धि चक्र जागृत हो जाता है। और ऐसा व्यक्ति जब कुछ बोलता है तो उसके बात से दूसरे लोग अपने जीवन में आचरण शुरू कर देते हैं, क्योंकि ये चक्र गले में स्थित होता है। इस चक्र का रंग नीला होता है। इस चक्र का मुख्य उद्देश्य आत्मा से जुड़े रहना है। इसका विशुद्धि चक्र अगर संतुलित है तो व्यक्ति को अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण रहता है। विशुद्धि चक्र जरूरत से ज़्यादा जागृत सक्रिय हो जाए तो ऐसा व्यक्ति जोर जोर से बोलता है, दूसरों की बात कम सुनता है। विशुद्धि चक्र अगर असामान्य रूप से सक्रिय हो तो ऐसा व्यक्ति बहुत ही डर डर कर बात करता है। विशुद्धि चक्र असंतुलित हो तो गले में दर्द रहता है, कान में इन्फेक्शन हो जाता है। अगर ये शुक्र की स्थिति इस चक्र में हो जाए, माने कन्या राशि में, तो ऐसे आदमी को गले के कैंसर की भी शिकायत होती है, गले में कैंसर भी हो जाता है, खाने के, खाने की जो नली है उसमें भी कैंसर की संभावना हो जाती है। ऐसे लोगों को थायराइड हो जाता है और यहाँ छूने पर जो है जरा सा सूजन महसूस होती है, ये थायराइड का लक्षण है।
तो ये चक्र असंतुलित अगर होगा तो ये रोग होगा, दांत और मसूड़ों में तकलीफ बन जाती है। विशुद्धि चक्र को संतुलित रखने के लिए आदमी को संगीत सुनना चाहिए, कलात्मक गतिविधियों में रुचि दिखानी चाहिए और हो सके तो भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए अपने विशुद्धि चक्र पर मंत्रों का जप भी करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
तो अब जान लेते हैं तुला राशि का राशिफल कैसा रहेगा आज का उनका पूरा दिन।
देखिए, तुला राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी इस समय शुक्र मंगल के साथ चतुर्थ भाव में गोचर कर रहा है। आपके पंचम भाव में शनि बुध सूर्य की स्थिति है और छठे भाव में राहु है, सातवें भाव में बृहस्पति है। कुल मिलाकर के अगर आपकी आर्थिक स्थिति का मूल्यांकन किया जाए तो मंगल और शुक्र की स्थिति द्वितीयेश और लग्नेश की स्थिति इस बात का संकेत है कि अगर आपका कोई पेमेंट कहीं फंसा हुआ है, उसके रिलीज होने की संभावना काफ़ी हद तक बनी हुई है। आपका पेमेंट आपको मिल सकता है, इसकी संभावना है। नौकरी में पदोन्नति हो सकती है, पारिवारिक विवाद खत्म होंगे, चोट लगने की संभावना है, गाड़ी चलाते समय ज़्यादा सतर्क रहें, शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाएं, शुभ अंक आपके लिए दो है, शुभ रंग आपके लिए हरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
तो अब बात कर लेते हैं बॉडी के छठे चक्र यानी आज्ञा चक्र की, और ये चक्र बॉडी में कहाँ होता है, साथ ही ये चक्र बॉडी में बैलेंस या इम्बैलेंस हो जाए तो व्यक्ति पर कितना असर होता है, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इंपैक्ट भी जान लेते हैं। बताएं पंडित जी।
देखिए, ये चक्र जो है भ्रू मध्य में होता है, जहां भगवान शिव की तीसरा नेत्र होता है, जहां मनुष्य का ज्ञान चक्षु होता है, वहीं ये चक्र होता है। यहाँ पर शास्त्रों में कहा गया है कि द्विदल कमल की पंखुड़ियों पर, सफेद रंग के दो दल की कमल की पंखुड़ियों पर भगवान शिव का ध्यान किया जाता है और तब इस चक्र पर मतलब कि ध्यान किया जाता है। अब यहाँ अगर देखें तो यहाँ पे कोई राशि नहीं है। बाईं आंख के ऊपर कर्क राशि है और दाहिनी आंख के ऊपर सिंह राशि है। बाईं आंख के ऊपर प्लानर पॉइंट है और दाहिनी आंख के ऊपर क्रिएशन पॉइंट है। अगर आपका चंद्रमा कर्क राशि में है या आपका बृहस्पति कर्क राशि में है तो you are a good planner. आप अगर प्लान कर देंगे ना तो वो चक्रव्यूह की रचना हो जाएगी, आपकी योजना में कोई छेद नहीं लगा सकेगा। लेकिन अगर यहीं पर मंगल बैठ गया कर्क राशि में, तब तो सत्यानाश। आप जो भी प्लान बनाएंगे वो दस दिन के बाद औंधे मुंह गिर जाएगा और आप असफल हो जाएंगे। तो कहने का मतलब यह है कि आज्ञा चक्र जो है ये छठा चक्र है, इसका जागरण होते ही मनुष्य भूत भविष्य वर्तमान का ज्ञाता हो जाता है।
दोनों भौहों के बीच में ये स्थित है। जहां महिलाएं बिंदी लगाती हैं, पुरुष तिलक लगाते हैं, वहीं आज्ञा चक्र होता है। लेकिन खतरनाक चक्र है, ध्यान रखिएगा। यहीं भगवान शिव का मणिधर भी होता है, इसी चक्र में डसता है। इस चक्र का रंग गहरा नीला होता है। इस चक्र में आध्यात्मिक जागरूकता, आत्मचिंतन और स्पष्ट विचार की प्राप्ति होती है। आज्ञा चक्र जागृत होने से व्यक्ति सिद्ध पुरुष बन जाता है, उसके ज्ञान की सीमा अनंत हो जाती है। आज्ञा चक्र जरूरत से ज़्यादा सक्रिय हो तो व्यक्ति की कल्पना शक्ति कम हो जाती है और वो वास्तविकता से दूर हो जाता है। आज्ञा चक्र असामान्य रूप से सक्रिय हो तो व्यक्ति को किसी भी परेशानी में निकलने में काफ़ी मुश्किल होती है। आज्ञा चक्र असंतुलित हो तो सिर दर्द, साइनस, आंखों में कमजोरी, स्वभाव में गुस्सा, जिद, ऐसे लोग दूसरों के प्रति असंवेदनशील और कसाई जैसे प्रवृत्ति के हो जाते हैं। आज्ञा चक्र को जागृत करने के लिए मन को शांत रखें, सकारात्मक विचारों पर ध्यान रखें और भजन करके इस चक्र को जागृत किया जा सकता है। आप एक एक घंटे रोज सीताराम सीताराम करिए, राधा राधा करिए, शिव शिव करिए, एक घंटे रोज सुबह, एक घंटे रोज शाम ध्यान करिए और ये दो चार सालों तक अपनी तपस्या आप जारी रखिए। एक दिन आप देख लीजिएगा कि आपके सातों चक्र जागृत हो जाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं। बारी मथे घृत होई बरु, सिकता ते बरु तेल, बिनु हरि भजन न भव तरी, यह सिद्धांत अपेल। जय मां विंध्यवासिनी।
तो अब जानेंगे वृश्चिक राशि का राशिफल, आज उनका दिन कैसा बीतने वाला है।
देखिए, वृश्चिक राशि के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपका राशि स्वामी मंगल तृतीय भाव में शुक्र के साथ गोचर कर रहा है। नए कारोबार में निवेश से आपको लाभ मिलेगा। अधिकारियों से वाद विवाद न करें। लंबे समय बाद अपनों से मिलेंगे। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। योग प्राणायाम करें। पैसों का लेन देन सावधानी से करें। विद्यार्थियों में शिक्षा से जुड़ा सामान बांटें। शुभ अंक आपके लिए सात है। शुभ रंग आपके लिए भूरा है। जय मां विंध्यवासिनी।